नमस्कार दोस्तों लाज MTD में आपका स्वागत है अभी अभी सादो के दोड़ से पेला जी वेशनूव के गर्च मुझे रेस्क्यू कोल आया है उनके घर के लेटरिंग के अंदर कोई कोब्रा सांप देखा गया है जिसको मैं रेस्क्यू करने के लिए आया था और दोड़ी साथ बने रही है हमारे साथ लाइट है रही बातरूम में बारू यह हटको मैं इसे बैभी अग्यान देखाना है व्हाद्गा बहुत शंदार तरीके से गजंदर भाई ने रहे क्यों किया है? और आप देख सकते हैं इस तरीके की फ्री हैंडलिंग कभी मैं भी नहीं करता हूं और किसी को करने की सला भी नहीं देता हूं मगर घजंदर भाई ने जिस तरीके से इस कोबना स्वरी एंदलिंग की है। बहुत शांदार तरीके से और मैं इनका फैन था और आज बहुत अच्छा फैन होins इंका। यह करीब डिफिट के करीब कि हाइट है और एक साल के करीब यह कोबना हो सकता है तो अभी इनका क्या है के सर्वी का मोसम आते ही जमीन के अंदर जाने का वक्त आ रहा है तो यह आपके ज़रों में आपको काटने के लिए नहीं आते हैं यह चुए और मेंड़ की तवास में आ जाते हैं तो मैं सभी से आजवर के निवेदन करता हूं अपने गर में साफ पाकी इससे कोई खत्रा नहीं है चेडने पर खत्रा है जलो दोस्तों इसको डबे के अंदर पेक कर देते हैं फिर इसके वारे में थोड़ी सी जानकारी देंगे अब बोला तो पिर देंगे वे थे महारी माडवाडी भासा में कालिंदार कहते हैं और वहहारी माडवाडी देटा कंणवाचा है कालिंदार कहते हैं और हिंदी में नाग कहते हैं इंगलीस में इसे कोब्रा कहते हैं और साइंटेफिक नेम इसका नाजा नाजा है और इसके अंदर नीरो टॉक्सिक नाम का वेनम पाया जाता है जो इनसान के लिए बहुत गातक होता है अगर ये किसी इनसान को काट ले और सम निए अपने नजदी की वस्पिटल जाए जे हिंज भारत बंद मातरम जे भीम नमस्कार दोस्तों अभी जो एक सादो के दड़ो से और एक मेंदर जी सोनी के मां से जो हमने दो कोब्रा रेस्ट्व किया है उसको मैं और गजंदर भाई जंगल के अंदर रिलीच करने के लिए हैं तो मैं गजंदर भाई से अन्रोद करता हूं के सांपू को रिलीच करें अंदर जात मत गलाओ कि अधिया है करता है अ बैठी है अच्छा दोस्ता हमने इन दोनों सांपों में रिप्लीट कर दिया है जे हिंज भारत वंदी मातरम जे भीम और मुझे गजुबही से मिलके आज इतनी खुशी हुई है कि मैं बया नहीं कर सकता